डॉक्टर साहब, अभी आपने नाम लिया कंपोजिट बीज और संकर बीज, तो आप ये बताइए इन दोनों में क्या तो अंतर है और कंपोजिट बीज को तैयार करने की क्या विधि है?
कंपोजिट बीज जो है वो किसान दो से तीन वर्ष तक काम में ले सकता है और कंपोजिट बीज पैदा करना थोड़ा आसान है संकर किस्म के बनस्पत, क्योंकि कंपोजिट जो बीज होता है वो पंद्रह से बीस लाइनें जो हमारी जो सेलेक्टेड लाइनें होती है जिनका हम चयन करते हैं उनसे हम कंपोजिट किस्म बनाते हैं।
अच्छा।
तो कंपोजिट किस्म का जो बीज होता है वो एक पृथक्करण की एक दूरी रखते हुए अपन एक आइसोलेशन में उसको बना सकते हैं और उसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं, जिसको कि अपन दो से तीन साल तक काम में ले सकते हैं। जबकि संकर किस्म में अलग अलग तीन लाइनों का अपन चयन करके और उसका उत्पादन कर सकते हैं।
जी डॉक्टर साहब, अब हम यही जानना चाहते हैं कि जो संकर बीज की आपने बात की है और लाइनों की बात की है, वो कौन सी लाइनें हैं, किस तरीके से इसका उपयोग हम बीज उत्पादन को और बेहतर बनाने के लिए करते हैं, ये बताइए।
बाजरे में संकर बीज उत्पादन के लिए मुख्य रूप से तीन लाइनों का अपन प्रयोग करते हैं। एक ए लाइन होती है, एक बी लाइन और एक आर लाइन। तीनों लाइनों का विकास अलग अलग रूप से किया जाता है और इनका जो प्रजनक बीज है वो हमारे संस्थान द्वारा तैयार किया जाता है। और ए लाइन जो होती है उस पर जो बीज बनता है वो अपना संकर किस्म का बीज होता है और इनको मेंटेन करने के लिए या इनको डेवलप करने के लिए ए लाइन को अपन बी लाइन से क्रॉस कराते हैं और संकर किस्म बनाने के लिए ए लाइन को आर लाइन से क्रॉस कराते हैं।